Hello dear Keen Mind Study and Educational Research Centre में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि अभी NTPC लगातार 28 दिसंबर से एग्ज़ाम हो रहे हैं NTPC का, और आगे ग्रुप डी का भी होने वाला है। और फिर देख रहे हैं कि ssc CHSL का भी डेट दे रखा है। तो देख रहे हैं कि अभी भारत की जनगणना जो 2011 में हुई थी, इससे लगभग क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और बराबर सेशन में देख रहे हैं कि इसमें बराबर क्वेश्चन आ रहा है इसका। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि जनगणना के बारे में। तो आइए हम जनगणना के बारे में जितने भी टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिस जिस टॉपिक से, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले देख रहे हैं कि भारत की जनगणना 2011, भारत की जनगणना 2011 जनगणना आयुक्त सी चंद्रमौली द्वारा राष्ट्र को समर्पित भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रीय जनगणना है। ठीक है, तो भारत की जो जनगणना होता है ना, वो जनगणना आयुक्त के भी द्वारा होता है। और यह जो है राष्ट्रीय भारत की जो है पंद्रहवीं राष्ट्रीय जनगणना है। जनगणना 2021 ईस्वी का जो शुभंकर था वो प्रगणक शिक्षिका थी। ठीक है, इसका जो शुभंकर था प्रगणक शिक्षिका थी और इसका आदर्श वाक्य हमारे जनगणना हमारा भविष्य। ठीक है, चलिए हम फिर आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आपको देख रहे हैं कि यहाँ पर जनसंख्या दे रखे हैं, कुल 121 करोड़ समथिंग है। पुरुष का बासठ पॉइंट समथिंग करोड़, महिलाएँ अंठावन पॉइंट समथिंग करोड़। और साक्षरता कुल दे रखे हैं seventy four point zero four percent और पुरुष साक्षरता दर eighty two point one four percent और महिलाएँ जो है sixty five point four six percent. और जनसंख्या घनत्व अगर बात की जाए तो प्रति वर्ग किलोमीटर पे तीन सौ बेरासी व्यक्ति है और लिंगानुपात प्रति वन थाउजेंड पुरुषों पर नाइन हंड्रेड फोर्टी थ्री महिलाएँ हैं। आइए हम लोग चलते हैं टॉपिक पे कि भारत में पहली बार विधिवत जनगणना प्रारंभ 1872 में लॉर्ड मेयो के समय हुआ था। तो सबसे पहले ये पूछा जाता है क्वेश्चन कि भारत में पहली बार विधिवत जनगणना प्रारंभ कब हुई थी, तो अठारह सौ बहत्तर में बताएंगे। और वो पूछा जा रहा है कि किसके शासनकाल में हुआ था, तो बताएंगे कि लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत अगर पूछा जाए तो कब हुई थी, तो बताएंगे अठारह सौ इक्यासी में। और किनके शासनकाल में, तो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। आइए हम लोग जानते हैं कि जनगणना की अवधि, आप जो यहाँ पर देख रहे हैं कि जनगणना की जो अवधि होती है, ठीक है, जनगणना की जो आप अवधि देख रहे हैं, जनगणना की जो अवधि होती है दस वर्ष होती है। ठीक है, प्रत्येक दस साल बाद जनगणना होती है। और जनसंख्या के अध्ययन, ये भी पूछा जा रहा है कि जनसंख्या के अध्ययन क्या कहलाता है, तो जनसंख्या के अध्ययन डेमोग्राफी कहलाता है। और जनसंख्या किस सूची के अंतर्गत आता है, तो बताएंगे जनसंख्या समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। फिर हम देख रहे हैं यहाँ पे आज़ाद भारत की पहली जनगणना, आज़ाद भारत की पहली जनगणना कब हुई थी, तो बताएंगे हम उन्नीस सौ इक्यावन में। जनसंख्या का महाविभाजन वर्ष कहलाता है 1921। ये भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जनसंख्या का महाविभाजन वर्ष कहलाता है 1921। अब हम जानते हैं कि महाविभाजन और लघु विभाजन इसमें क्या अंतर है। जब जनसंख्या की वृद्धि दर घटती और बढ़ती है, उसी समय यह 1921 में ऐसा हुआ था, इसको महाविभाजन वर्ष कहा गया था।
तो जनसंख्या का लघु विभाजक वर्ष कहलाता है उन्नीस सौ इक्यावन। अब ये भी क्वेश्चन बनता है, विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। पूछा जाता है कि विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है, तो बताएंगे हम ग्यारह जुलाई को। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, जनगणना 2021, सॉरी जनगणना 2011 देश की जन जनगणना है और यह कौन सी जनगणना है, तो बताएंगे पंद्रहवीं और स्वतंत्र भारत की सातवीं। It means 2011 तक में भारत जो है पंद्रहवां बार जनसंख्या की ये जो जनगणना है पंद्रहवीं बार है और आज़ाद भारत की सातवीं है। जनगणना 2011 में कुल प्रश्न शामिल थे 29 यानी उनतीस। देश की कुल जनसंख्या है लगभग one two one point zero eight crore यानी कि एक सौ इक्कीस करोड़। और विश्व की जनसंख्या का भारत में है सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट। ये भी पूछा जाता है कि विश्व की जो जनसंख्या है भारत में है कितना, तो बताएंगे हम सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट। अभी तो और बढ़ी होगी, लेकिन ये 2011 की जनगणना है, अभी अब जो 2021 में होगी, ठीक है, तो इसका जो आएगा फिर मैं वीडियो लेके बताऊंगा। ये अक्सर जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इसलिए मैं इस पर एक वीडियो बना दे रखे हैं। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। भारत में पुरुषों की जनसंख्या है sixty two point three one crore और five one point four seven percent ये जो है होल जनसंख्या का है परसेंटेज। तो भारत में महिलाओं की जनसंख्या है five eight point seven four percent, ठीक है। और हम फिर सेवन फोर है। फिर हम लोग जानते हैं शिशु जनसंख्या जीरो से छः आयु समूह का जो है one six point four four crore है। दशकीय जनसंख्या वृद्धि 2001 से 2011 में जो बढ़ी है वृद्धि eighteen point one nine crore है, यानी कि जनसंख्या का होल का निकालेंगे तो सत्रह पॉइंट सात परसेंट। जनसंख्या घनत्व है तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किमी। हम फिर आगे बढ़ते हैं लिंगानुपात। लिंगानुपात देखिए कि इसको समझना अच्छे से, लिंगानुपात क्या होता है, ठीक है। लिंगानुपात है नौ सौ तैंतालीस महिलाएं वन थाउजेंड पुरुष। ये कि हमारे भारत में जो है एक हज़ार पुरुष पे नौ सौ तैंतालीस महिलाएं हैं, यानी कि होल जनसंख्या में। अगर साक्षरता दर की बात की जाए तो सेवेंटी थ्री परसेंट है और पुरुष साक्षरता दर है eighty point zero nine percent और महिला साक्षरता दर है sixty four point six percent, ठीक है। फिर अगर पूछा जाए, क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है, तो बताएंगे उत्तर प्रदेश, लगभग बीस करोड़ के आसपास है सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य। ये कई बार पूछे गए हैं। सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है उत्तर प्रदेश और वहाँ की जनसंख्या लगभग ट्वेंटी करोड़ है। न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य है सिक्किम, जहाँ पे जनसंख्या है सिक्स पॉइंट टेन लाख। सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित राज्य तो Delhi one crore sixty seven lakh. न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश, न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप। जनसंख्या की दृष्टि से चार सबसे बड़े राज्य, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। जनसंख्या की दृष्टि से चार सबसे बड़ा राज्य, कभी क्रम पूछा जाता है असेंडिंग में, कभी डिसेंडिंग में। तो यहाँ पर जानते हैं कि सबसे बड़ा राज्य जनसंख्या में तो उत्तर प्रदेश, सेकंड में महाराष्ट्र, थर्ड में बिहार और फोर्थ में पश्चिम बंगाल। ठीक है, यहाँ तक ये क्वेश्चन डील हो चुका है। फिर हम आगे बढ़ते हैं जनसंख्या की दृष्टि से, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला थाने महाराष्ट्र है ना, वन पॉइंट टेन करोड़। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला अगर पूछा जाए तो दिबांग। और आप दोस्त यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि सबसे छोटा और बड़ा फिर घनत्व, इस पे आपको समझना होगा, ठीक है। और ये सबसे छोटा बड़ा भी है, जब घनत्व आएंगे तो हम फिर घनत्व के बारे में बताएंगे, ठीक है। अब फिर आप आगे देखते हैं कि जनसंख्या, जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य बिहार। अब इस पे फोकस करना है कि इसका क्वेश्चन कैसे हम लोग बनाएंगे, ठीक है। कि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य बिहार, अब इसके बारे में देखना है कि ऐसा क्यों कहा गया, क्योंकि यहाँ पर प्रति वर्ग किलोमीटर पे ग्यारह सौ छः व्यक्ति यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या की वृद्धि दर है, तो इसलिए सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कहा गया है। तो न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर एक वर्ग किलोमीटर पे मात्र सत्रह व्यक्ति है, ठीक है, ये भी डन हो चुका है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश की बात की जाए तो दिल्ली ग्यारह पॉइंट थ्री टू जीरो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यहाँ पर पॉइंट होता है, ठीक है। और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह छियालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और न्यूनतम फिर आगे है सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला उत्तर पूर्व जिला और सैंतीस पॉइंट थ्री फोर सिक्स व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और न्यूनतम जनसंख्या, न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है दिबांग और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है दिबांग, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब लिंगानुपात में चलते हैं, ठीक है। लिंगानुपात को समझते हैं कि पूछ रहा है कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य है केरल। सबसे ज़्यादा जो लिंगानुपात है हमारे भारत में तो वह राज्य है केरल, जहाँ पर एक हज़ार चौरासी महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुष पर है। और न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य है हरियाणा। न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य हरियाणा, जहाँ पर आठ सौ उनासी महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुष है, ठीक है दोस्तों, इसको आसानी से आप समझ लीजिएगा। फिर आगे है न्यूनतम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश है तो दमन दीव। और आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि केंद्र शासित प्रदेश और राज्य दोनों अलग-अलग होंगे, ठीक है। क्वेश्चन आपको केंद्र शासित पूछा जाएगा तो वहाँ पर केंद्र शासित लिखा रहेगा और राज्य का अलग याद करना है। तो न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य केंद्र शासित प्रदेश है और दमन दीव छः सौ अठारह महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुष। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है माहे पुदुचेरी, ठीक है, माहे पुदुचेरी ग्यारह सौ छिहत्तर महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुष।
अगर पूछा जाए न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला है तो बताएँगे दमन, यानी दमन दीव। पाँच सौ तैंतीस महिलाएँ प्रति एक हज़ार पुरुष पे हैं। और सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य है केरल, 94 परसेंट। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछे जा चुके हैं कि 2011 जनना जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य है तो बताएँगे हम केरल, और न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य है तो बताएँगे बिहार। और परसेंटेज पूछा जाए तो केरल का 94 परसेंट और बिहार का 61.8 परसेंट। फिर हम लोग बढ़ते हैं आगे, सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है, यहाँ पर ये देखना है सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश, तो हम बताएँगे क्या बता देंगे, लक्षद्वीप। क्या बताएँगे, लक्षद्वीप। फिर है न्यूनतम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है दादर एवं नगर हवेली। और सर्वाधिक सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है सरचिप मिजोरम, ठीक है, ninety eight point seventy six seven six percent. और न्यूनतम साक्षरता वाला जिला है अलीराजपुर मध्य प्रदेश। आइए हम पाँच प्रश्न का सेट लगाते हैं और इसमें देखते हैं कितना आप अंक कर पाते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में तीसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन है? चलिए वेट करते हैं कुछ देर। महाराष्ट्र, बंगाल, आंध्र प्रदेश, बिहार। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि बिहार आंसर नंबर डी के पास आंसर जाएगा, क्योंकि पहली बार हम जान रहे हैं, पहली बात तो ये जान रहे हैं कि भारत में सबसे सर्वाधिक जनसंख्या राज्य जो है वह है उत्तर प्रदेश, आपको पता होगा, और दूसरा होगा महाराष्ट्र, है ना। और इसी तरह से हम तीसरा जानेंगे बिहार और चौथा जानेंगे हम पश्चिम बंगाल, ठीक है। आइए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पूछ रहा है स्वतंत्र भारत की प्रथम जनगणना कब हुई थी? स्वतंत्र भारत की प्रथम जनगणना कब हुई थी? तो ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यावन, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ इकहत्तर, दो हज़ार ग्यारह। और हम जानते हैं स्वतंत्र भारत की प्रथम जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में हुई थी। फिर नंबर तीन, बस क्वेश्चन इसी तरह पूछे जाएँगे। क्वेश्चन नंबर थ्री, दो हज़ार ग्यारह में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन है? अभी जस्ट हम ऊपर पढ़े हैं टोटल क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल। सही आंसर होगा बिहार।
फिर क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत कब हुई थी? अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से समझना, एक होता है विधिवत, एक होता है नियमित। नियमित मीन्स कंटिन्यू, है ना। भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यावन, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ इक्यासी। तो हम यहाँ पर आंसर देंगे अठारह सौ इक्यासी, ठीक है। फिर हम लोग लास्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, केरल, बिहार, महाराष्ट्र। अभी कुछ ही देर हम लोग पढ़ रहे हैं और इसका आंसर जाएगा केरल के साथ, जो कि हम केरल के बारे में जान रहे हैं कि वहाँ पर सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य है और वहाँ पर कितना परसेंट है, कैसे है, वो आपको अगर पता होगा जस्ट बताएं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। और मैं प्रयास करूँगा कि हर टॉपिक से एक एक वीडियो अच्छे अच्छे कंटेंट लेकर आएंगे और क्वेश्चन भी लेकर आएंगे, ठीक है। धन्यवाद।